इंडियन नेशनल ट्रेंडयूनियन कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष अंबाती कृष्णा मूर्ति और राष्ट्रीय महासचिव सुभाष चंद्र ठाकुर की अगुवाई में दिल्ली के लक्ष्मीनगर में सदस्यता समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें राष्ट्रीय मजदूर कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष अंबाती कृष्णा मूर्ति की अगुवाई में DDAकर्मचारी सुरक्षा यूनियन के यूनियन अध्यक्ष छिददीलाल वर्मा को सदस्यता ग्रहण कराई गई। कार्यक्रम में general of secretary Dayanand Rao, Surajnath Shankar ji व समस्त कार्यकर्ता मौजूद रहे। वहीं अंबाती कृष्णा मूर्ति ने केंद्र को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि केंद्र सरकार किसान और मजदूर विरोधी सरकार है। आज किसानों की जो हालत है उससे पता चलता है कि किसान परेशान है।
हमने इंटक परिवार में छेदीलाल वर्मा जी, जो डीडीए सुरक्षा कर्मचारी ट्रेड यूनियन के अध्यक्ष हैं, इनको इस परिवार में निमंत्रित करके परिवार का एक हिस्सा बना करके जोड़ा है। इनके जुड़ने से निश्चित रूप से इंटक काफ़ी मजबूत होगी, ये उम्मीद है। और हमने इंटक परिवार में समझदारी, साझेदारी, जिम्मेदारी और ईमानदारी, इस इंटक परिवार में सभी लोगों की भागीदारी हो, सभी लोगों को एक जिम्मेवारी दी जाए और उस जिम्मेवारी को ईमानदारी से सभी पदाधिकारी निभाए, तभी हम सफलता के ओर बढ़ सकते हैं। इसी उद्देश्य से हम पूरे प्रदेश में, अलग-अलग राज्यों में, अलग-अलग ज़िले में अपने इंटक परिवार का विस्तार कर रहे हैं।
और किसान मजदूर आत्महत्या करने को मजबूर है, इसलिए हम पूरे देश में अपने संगठन के सदस्यों को नियुक्त करेंगे और किसान व मजदूरों के हक के लिए केंद्र सरकार से लड़ेंगे। और क्या कुछ कहा अंबाती कृष्णा मूर्ति ने, देखिए हमारी स्पेशल रिपोर्ट में।
आज का किसानों का विषय पे हम बहुत चिंतन हो गया है। किसानों के बार किसानों के बारे में हमारे इंटक बहुत हमदर्दी से ये ट्वेंटी फिफ्थ यीशु मसीह का जन्मदिन हम किसानों के सामने, किसानों के बीच में हम केस केक काट के यीशु मसीह का प्यार मोहब्बत के बारे में हम प्रार्थना करके सबको उसका संदेश भी दिया और देश का प्रधानमंत्री मोदी जी को सद्बुद्धि दो, प्रेम भावना दो, जल्दी से जल्दी किसानों का समस्या परिष्कार करो बोल के हम सभी प्रार्थना करें।
इंटक के राष्ट्रीय अध्यक्ष कृष्णा मूर्ति जी का हम बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कि जो हमें इंटक में इन्होंने नेशनल सचिव बनाया है और प्रभारी बनाया है। बहुत बहुत इनका धन्यवाद करते हैं।
INBCN news के लिए दिल्ली से ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।